किलोग्राम और ग्राम के बीच संबंध, गलत धारणाएँ। इस वीडियो में हम वज़न मापने की इकाई किलोग्राम और ग्राम से संबंधित कुछ गलत धारणाओं के बारे में जानेंगे। नमस्ते बच्चों, आपको गोपाल, राधा और उनके तीन बच्चे श्याम, नीतू और मोहन याद है ना? आओ देखें नीतू क्या कर रही है।
भैया, देखो तो इन दोनों बैग पर आधा किलो लिखा है, पर यहाँ रुई कितनी ज़्यादा है और दाल कितनी कम है।
हाँ नीतू, तुम बिल्कुल सही कह रही हो।
भैया, ऐसा कैसे हो सकता है?
नीतू, क्योंकि रुई हल्की होती है, इसलिए उसका आधा किलो वज़न बनाने के लिए हमें ज़्यादा रुई लेनी पड़ती है।
अच्छा भैया।
दाल रुई से भारी है, इसलिए कम दाल में ही आधा किलो वज़न हो जाता है।
अच्छा, तभी रुई की मात्रा इतनी ज़्यादा है।
हाँ नीतू, दो अलग अलग चीज़ों का वज़न समान हो तो ज़रूरी नहीं कि उनकी मात्रा भी हमेशा समान होती है। ये देखो, इन चारों सामानों का भार एक समान है, लेकिन इनकी मात्रा अलग अलग है।
हाँ भैया।
अभी तुमने 100 ग्राम जीरे का पैकेट उठाया था और मैंने एक किलो सूजी का पैकेट।
हाँ भैया।
इन दोनों में से कौन सा पैकेट भारी था?
आपका सूजी का पैकेट, क्योंकि सूजी एक किलो थी और एक किलो में हज़ार ग्राम होते हैं।
क्यों? एकदम ठीक।
इसीलिए एक हज़ार ग्राम सूजी एक सौ ग्राम जीरे से भारी थी। और अगर हम दस सौ ग्राम के पैकेट एक साथ रखें, तब उनका कुल वज़न एक हज़ार ग्राम होगा, यानी एक किलो, जो कि एक किलो सूजी के वज़न के बराबर होगा।
नीतू, तुम तो बहुत होशियार होती जा रही हो।
हाँ भैया, जैसे इन पाँच सौ ग्राम साबुत सूखी मिर्च के पैकेट का वज़न इस 500 ग्राम के दाल के पैकेट के समान है।
सही कहा तुमने, सूखी मिर्ची दाल से हल्की है, इसलिए ये 100 ग्राम के पाँच पैकेट एक 500 ग्राम दाल के पैकेट बराबर हैं।
पाँच सौ ग्राम के पैकेट को जोड़ें तो 500 ग्राम बनते हैं, इसीलिए ये दोनों बराबर हुए।
तो नीतू, तुम्हें समझ आ गया कि वस्तुओं के वज़न की तुलना करते हुए संख्या ज़्यादा हो तो ज़रूरी नहीं है कि वज़न भी ज़्यादा होता है। वज़न इकाइयों पर निर्भर करता है।
भैया, क्या आप मेरे साथ खेलेंगे?
हाँ ज़रूर, लेकिन पहले ये बताओ कि यह बड़ा सा गुब्बारा ज़्यादा भारी है या ये छोटी सी गेंद?
क्या भैया, बड़े गुब्बारे का आकार बड़ा है तो बड़ा गुब्बारा ही भारी होगा?
नहीं नीतू, आकार में बड़े होने से वज़न ज़्यादा हो यह ज़रूरी नहीं है। यह दोनों उठाकर देखो।
हाँ भैया, गुब्बारा तो बहुत ही हल्का है। अरे हाँ, अभी तो देखा था कि इतनी सारी रुई इतनी कम दाल के बराबर वज़न की थी।
हाँ, अब तुम अच्छी तरह समझ गई।
बच्चों, ध्यान रहे, आकार के बड़े या छोटे होने से वज़न ज़्यादा या कम नहीं होता। किसी भी वस्तु का वज़न उसके भार पर निर्भर करता है। तो बच्चों, इस वीडियो में हमने वज़न मापने की इकाई किलोग्राम और ग्राम से संबंधित कुछ गलत धारणाओं के बारे में जाना।